सबसे पहले बैक वाले को नीचे रखना है, ये देख सकते हैं बैक वाले हिस्से को नीचे रखना है और फ्रंट वाले को ऊपर के हिस्से में रखना है, ये देख सकते हैं। और जब रखिएगा तो उधर का बराबर देख लीजिएगा और इधर का बराबर देख लीजिएगा। और यहाँ का जो बैक वाला जो हिस्सा रहेगा उसे मोड़ना इस टाइप का, तो मोड़ना नहीं है, उसको सीधा रखना है। और जो फ्रंट का वो मुड़ा रहेगा और उसमें सिलाई लगाना है, ये देखिए। और यहाँ पे सिलाई लगाइएगा तो पूरा आगे मत बढ़ाना, वहाँ का जो सिलाई के साथ है वो थोड़ा सा गैप रखना है। ये देख सकते हैं, ये थोड़ा सा गैप है। सेम उसी तरह बैक वाले हिस्से को नीचे रखिएगा और सामना को ऊपर में रखना है। ये देखिए, ये दूसरा भी लग गया है। जब दूसरे तरफ आप सिलिएगा ये तो इसका दूसरे तरफ भी सिलाई करना, दो सिलाई लगाना है इसमें। और ये जो मैंने बढ़ा के रखा था बैक वाले हिस्से को, अब इसको मोड़ देना है। बाद में मोड़िएगा तो इसका जो सिला है उसका फ्रेशिंग ज़्यादा होता है। पहले मोड़ेगा, पहले भी मोड़ सकते हैं, लेकिन मैंने इसको बाद में मोड़ने का तरीका बताया हूँ। बाद में मोड़ने से वही होता है कि इसका सिलाई इधर उधर खिसकता नहीं है। ये देख सकते हैं मैंने इतना गैप रखा है इसमें। ये देखिए, इसको अंदर की तरफ फिर मोड़ना है और ये इसमें सिलाई लगाना है। ये देखिए दोनों कंधी जुड़ गया है, मतलब Teera इसमें दोनों जुड़ गया। अब इसको देखिए पलटी करके दिखाता हूँ आपको किस टाइप को पलटी करना है। ये देखिए, ये जो हिस्सा है ना, ये आप देख सकते हैं इस तरह से मैंने मोड़ा, इसको इस तरह से पलटी करना है। अब देख सकते हैं यहाँ पे अंदर ग्राउंड हो गया है। इसमें भी उसी तरह ये देखिए ये कंधी, ये Teera जुड़ गया है।